आज हम बात करेंगे कि how DNA encodes protein structure. इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जिन साइंटिस्ट का रोल था ना, वो थे फ्रेडरिक सेंगर। बेसिकली वो एक इंग्लिश बायोकेमिस्ट थे जिन्होंने 1953 में हमें अमाइनो एसिड का एक स्पेसिफिक सीक्वेंस बताया था। हमें पता है हमारे प्रोटीन्स जो होते हैं वो अमाइनो एसिड से मिलके बनते हैं। अब उन अमाइनो एसिड्स की जो अरेंजमेंट थी कि कौन सा अमाइनो एसिड किस अमाइनो एसिड के बाद में आएगा, वो इन्होंने बताया। इसी के साथ साथ हमने क्या किया, हमें पता है कि जो प्रोटीन्स होते हैं उनसे ही एंजाइम्स को बनाया जा रहा होता है, तो इससे हमें एंजाइम्स की भी अरेंजमेंट का पता चला। अब इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में किया क्या, इन्होंने सबसे ज़्यादा जो स्मॉलेस्ट प्रोटीन थी ना उसको लिया, यानी कि इंसुलिन को लिया। जब इन्होंने इंसुलिन का स्ट्रक्चर पढ़ा, उसके अंदर अमाइनो एसिड की अरेंजमेंट को पढ़ा, तो हमें पता है कि इंसुलिन के अंदर दो अमाइनो एसिड के बैंड्स होते हैं, यानी दो चेन्स होती हैं, एक अल्फ़ा और एक बीटा। जो अल्फ़ा चेन होती है उसमें 21 अमाइनो एसिड्स होते हैं, जबकि जो बीटा चेन होती है उसके अंदर 30 अमाइनो एसिड्स होते हैं। क्योंकि इन दोनों चेन्स के अंदर अमाइनो एसिड की जो अमाउंट है वो कम है, यानी कि डिफरेंट है, जिसकी वजह से इन दोनों में हमें डिफरेंट अमाउंट ऑफ लेंथ देखने को मिलती है चेन की। उनके एक्सपेरिमेंट के ना 3 साल बाद एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था वर्नॉन इनग्राम। उन्होंने क्या किया, उन्होंने सिकल सेल एनीमिया के ऊपर बात की, यानी सेम वही प्रोसीजर था, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्रोटीन लिया जो कि हीमोग्लोबिन होता है। हीमोग्लोबिन सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोटीन ना हर इंसान के अंदर पाया जा रहा होता है। अब हीमोग्लोबिन ना दो तरह के होते हैं, एक नॉर्मल हीमोग्लोबिन होता है और दूसरा सिकल हीमोग्लोबिन होता है। नॉर्मल हीमोग्लोबिन के अंदर हमें दो अल्फा चेन, दो बीटा चेन देखने को मिलती हैं और टोटल 574 अमाइनो एसिड होते हैं। और इसके अंदर हमारे जो रेड ब्लड सेल का मतलब स्ट्रक्चर होता है ना, वो बिल्कुल एक राउंड शेप की तरह होता है। जबकि अगर हम सिकल हीमोग्लोबिन की बात करें तो इसके अंदर भी हमें दो अल्फा चेन और दो ही बीटा चेन देखने को मिलती हैं और टोटल अमाइनो एसिड भी सेम ही रहते हैं। लेकिन इसमें जो रेड ब्लड सेल का अगर हम स्ट्रक्चर देखें ना, तो वो एक कर्व शेप में हो गया है, क्योंकि इस सेल के अंदर हमें ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है और इसी वजह से सिकल सेल एनीमिया कॉज हो रहा होता है। अब वो किस तरह कॉज होता है उसकी वजह बात करते हैं। अगर हम एक नॉर्मल हीमोग्लोबिन और एक सिकल हीमोग्लोबिन को कंपेयर करें तो इन दोनों की जो अल्फा चेन है ना वो तो बिल्कुल सेम है, लेकिन बीटा चेन के अंदर हमें एक डिफरेंस देखने को मिलेगा। वो डिफरेंस क्या है उस पर बात करते हैं। जैसे कि हम देख सकते हैं कि जो नॉर्मल हीमोग्लोबिन है ना उसके अंदर हमें 7 अमाइनो एसिड्स देखने को मिल रहे हैं, valine, histidine, leucine, threonine, proline, glutamic acid और ग्लूटामिक एसिड। ये जो नंबर 6 वाला ग्लूटामिक एसिड है ना, अगर इसकी जगह पर आके वेलाइन वाला अमाइनो एसिड लग जाएगा तब उस पेशेंट को सिकल सेल एनीमिया है। यानी इतने माइनर चेंज से हीमोग्लोबिन के अंदर अगर इतना माइनर चेंज होगा तो क्या होगा, अगले पर्सन को सिकल सेल एनीमिया कॉज हो जाएगा, जिसकी वजह से उसके अंदर जो रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन है उसमें एक डिक्रीज हमें देखने को मिलेगा। सो, यहाँ ये टॉपिक एंड होता है, बाकी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।
अगर ये लेक्चर आप कंप्लीटली देखना चाहते हैं और इसके साथ-साथ बेशुमार एमसीक्यूज़, उनके आंसर्स और एक्सप्लेनेशंस भी हासिल करना चाहते हैं एंड दैट ऑल फ्री, तो अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाइए एंड लिखिए Hippo E-Learning Program, हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए। ना सिर्फ इसे खुद यूज़ कीजिए बल्कि अपने दोस्त एंड क्लास फेलोज को भी रेकमेंड कीजिए।